Hello everyone, Welcome to Success with Rai Academy 10 सितंबर 2021 के दैनिक जागरण के राष्टी संस्क्राण को आज किस वीडियो में डिस्कस करेंगे तो चली वीडियो को सुरू करते हैं पहली जो न्यूज है कि पाक सीमा के निकट राष्टी राजमार पर उत्रे वायू सेना के विमान देश के सैन इतिहास में एक और सुरूनिम अध्याय गुरुवार को उस समय जुड़ गया जब भारत पाकिस्तान अंतराष्टी सीमा से महज 40 किलोमेटर की दूरी पर यानि की राष्टी राजमार पर पहली बार वायू सेना के युद्धक वर मालवाहक विमानों ने सफलता पूर्वक लैंडिंग की है रक्षा मंत्री राजना सिंग और सड़क परिवन वर राजमार्ग मंत्री नितिन गटकरी को लेकर राजस्थान में बाडमेर जालोर की सीमा पर सत्ता गांधाओ के बीच राश्टी राजमार्ग 925A पर बनी इमर्जेंसी लैंडिंग फैसिलिटी पर उत्रे वायु सेना के हर और 19 महीने में हुआ है निर्मार्ग जो यह राष्टी राजमार्ग है जिसमें इमर्जेंसी लैंडिंग होगी वो 19 महीनों के भीतर तैयार किया गया है निर्मार्ण कारे की सुरुआच जुलाई 2019 में हुई थी और उसे जनवरी 2021 में पूरा कर लिया गया है नेक्ट नियूज है कि अफगानिस्तान ना बने आतंक की पना देखिए जो ब्रिक्स सम्मेलन हुआ है सिखर सम्मेलन उसमें प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बात बोली है दुनिया के पांच बड़े देशों ब्राजील, रूस, भारत, चीन और साउथ अफरिका के गटबंधन या संग्ठन ब्रिक्स ने अफगानिस्तान के हालात को लेकर चिंता जताई है और इस देश को आतंकवात की पनागाँ बनने से रोकने की अपील की है संग्ठन के प्रमुखों की गुरुवार को हुई वर्चुल बैठक की अध्यक्षिता प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने की है ब्रिक्स की यह 25 सालाना बैठक थी और भारत इस साल के लिए इसका अध्यक्ष है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने अपने संबोधन में जानकारी दी की ब्रिक्स देशों ने आतंकवात के खिलाफ एक कार्य योजना को स्विकरती दे दी है इस कार्य योजना का प्रस्ताव भारत की तरफ से ही किया गया था प्रधान मंत्री ने कहा कि 15 वर्सों के दुरान ब्रिक्स को और मजबूद बनाने का लक्ष होना चाहिए इस तरह से भारत ने इसपश्ट कर दिया है कि पिछले 3 वर्सों में अमेरिका के निर्टत्तों में क्वाड याने की चार संगठन का एहम सदस्य बनने के बावजूद वह ब्रिक्स को लेकर प्रतिबद्ध है देखे ब्रिक्स के बारे में और क्वाड संगठन के बारे में आपको पिछले कई वीडियो में लगातार विस्तार से बताया जा चुका है काबुल में प्रदरसन कर रही महिलाओं पर तालिबान ने बरसाए कोड़े असली चैरा फिर से सामने आया अंदरिम सरकार का गठन होते ही तालिबान की क्रूरता चरम पर पहुँच गई है उसकी जादितियां अब सारजनिक स्थानों पर खुले आम देखने को मिल रही है अपने अधिकारों के लिए संगर्स कर रही महिलाओं के राजधानी काबुल में पर दौरान तालिबान ने उन पर जम कर कोड़े बरसाए और लाटियों से बुरी तरह पीटा है CNN के अनुसार इस परदरसन के दौरान तालिबान ने महिलाओं को तितर बितर करने के लिए उन पर अचानक कोड़े बरसाना शुरू कर दिये हुआ तब से जितना वो आगे बढ़ी थी जितना उन्हें अधिकार प्राप्त किये थे जितना उन्हें सिक्षा मिलना प्रारंब हुई थी हर छेत्र में उनकी भागेदारी बढ़ रही थी अब तालिबान के आने के बाद उनके सारे अधिकार छिन गए हैं वे फिर से 94 से ले में IIT मद्रास फिर सीर्स पर उच्च सिक्षन संस्थानों के सैक्षनिक प्रदरसन के आधार पर सिक्षा मंत्राले ने गुरुवार को नेशनल इंस्टिटूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क याने NIRF की इंडिया रैंकिंग 2021 जारी की है इसमें भारती प्रदोगे की संस्थान IIT मद्रास ने ओवर ओल केटेगरी में फिर पर्चम लहराया है दूसरे स्थान पर इंडियन इंस्टिटूट ऑफ साइंस बेंगलूर तीसरे पर IIT बॉम्बे चौथे पर IIT दिल्ली पांचवे पर IIT कानपूर है वहीं जवाहर लाल नहरू विस्विद्याले याने JNU 9 औ और BHU दस्वें इस्थान पर काभीज है पिछले साल की रैंकिंग में IIT मद्रास इस पर तो दिल्ली तीसरे और कानपूर छटे इस्थान पर था एन आई आर एफ की इंडिया रैंकिंग इस बार पुना कुल 11 केटेगरी में जारी की गई है पहली बार इसमें रिसर्च की ए पांचमें स्थान पर रहे हैं केंडरी सिक्षा मंत्री धर्वेंद प्रधान ने गुरुआर को मंत्राले में आयोजित एक कारकरम में उच्छ सिक्षन संस्थानों की यह रैंकिंग जारी की साथ ही उच्छ सिक्षन संस्थानों की छेत्री रैंकिंग जारी करने पर भी करते हुए गुरु वार को मीडियम रेंज सर्फिस टू एयर मिसाइल सिस्टम को भारती वायु सेना की दो हजार दो सो चार स्कौाइडरंड में सामिल किया गया है रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन और इसराइल एरो स्पेस इंडरस्टी ने इसे मिलकर विक्सित कि जैसल मेर में आयोजित एक कारकरम में रक्षा मंत्री राजना सिंग ने वायु सेना को इस सिस्टम की चावी सौपी है इस मौके पर रक्षा मंत्री ने कहा कि सीमा पार से आने वाले किसी भी खत्रे को तुरंत ही नश्ट किया जा सकेगा या मिसाइल सिस्टम हमारे एर उधारन दिया है यह डिफेंस सिस्टम के एर क्राफ्ट और गाइडेट हतियार से अपने इलाके की और सेना की रक्षा करने में पूरी तरह सक्षम है कारकरम में राजना सिंग ने अफगानिस्तान का उधारन देते हुए कहा कि पूरी दुनिया में अनिश्चित्ता बढ़ रही है नेश न्युज लेटिन जनुट गुरमीद सिंह होंगे उत्राखंड के नया राजजपाल लेटिन जनुट गुरमीद सिंग को उत्राखंड का नया राजजपाल बनाय गया है चार दस्कों की सेवा के बाद वे फर्वरी 2016 में सेना के उप्रमुखपत से रिटायर इन ने मौरे का तागपत्र सुईकार कर लिया और गुर्मीत सिंग को राज्जी का नया राज्यपाल बनाया है इस नई नियुक्ति के अलावा राश्पती ने कुछ राज्यपालों का तबादला भी किया है बनवारी लाल पुरोहित को तमिल नाडू से पंजाब भेजा गया है फिलहाल उनके पास पंजाब का अत्रिक्त प्रभार था केंद्र के वारताकार और सेवा निरुट आईपिस अधिकारी आर एन रवी का तबादला नागा लेंड से तमिल नाडू किया गया है नागा लेंड में नय राज्यपाल की नियुक्ति होने तक असम के राज्यपा मेरिसे पायने और रक्षा मंत्री पीटर दत्तन 10 से 12 सितंबर तक भारत दोरे पर रहेंगे इस दोरान दोनों मंत्री दोनों देशों के बीच होने वाली 2 प्लस 2 मंत्री इस तरिये वारता में भाग लेंगे विदेश मंत्राले ने कहा है कि 11 सितंबर को होने वाली मंत्री इ विपक्षिय छेतरी और आपसी हितों के वैस्विक मुद्दे सामिल होंगे रक्षा मंतरी राजना सिंग और विदेश मंतरी S.J. संकर वारता में सामिल प्रतिनिदी मंडल का निर्थत्त करेंगे अमेरिकी रक्षा मंत्री बोले अफगानिस्तान में फिर खड़ा हो सकता है अलकाइदा अमेरिका के रक्षा मंत्री लॉयड आस्टिन ने इस बात की आसंका जताई है कि अफगानिस्तान में तालिबान सासन के दोरान आतंकी संग्ठन अलकाइदा फिर खड़ा हो सकता है उन्होंने कहा कि हम तालिबान को पहले से ही अलकाइदा से दूर रहने की चितावनी दे रहे हैं अमेरिकी रक्षा मंतरी चार दिन की खाड़ी देसों की यात्रा के दोरान कुएत सहर में पत्रकारों से वारता कर रहे थे उन्होंने कहा कि अलकाइदा को लेकर हमारी तयारी पूरी है हम तालिबान को आगा कर रहे हैं कि वह अफगानिस्तान की जमीन को अलकाइदा को इस्तमाल ना करने दे फर्वरी 2020 में तालिबान ने टरंप प्रसासन से यह समझोता किया था कि वह भूई समें अलकाइदा या ऐसे किसी भी अन्य संग्ठन का समर्थन नहीं करेगा जो अमेरिका को धमकी देते हैं लेकिन ऐसा कम ही लगता है कि तालिबान समझोते का पूरी तरह पालन करेगा अब ये देखिए आप देख रहे हैं कि जो लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं वे अफगानिस्तान के केंद्रिय बैंक के गवर्नर हैं जो बगल में हतियार रखे हुए हैं अब जिस देश का केंद्रिय बैंक का गवर्नर हतियार लेकर बैंकिं प्रणाली समालेगा उस है मुहम्मथ इद्रिस. How can be next news है? 11 सितंđời को सपत ले सक्ती है तालिबान की कारिवाहक सरकार. बंदूग के दंपर अफगानिस्तान के सत्तह हासिल करने वाले तालिबान की कारिवाहक सरकार 11 सितंबर को सपत ले सक्ती है. इसी दिन वर्ज 2001 में अमेरिका इस्तित विस वियापार संक्टन याने WTO के ट्विन टावर पर भीशन आतंकी हमला हुआ था रिपोर्ट के अनुसार सपत ग्रहन समारों के लिए तालिबान सरकार की तरफ से भारत, चीन, तुर्की, पाकिस्तान, इरान, कतर और अमेरिका आधी को आमंतरन भीजा गया है तालिबान के परवक्ता जबी उल्ला मुजाहिद ने कहा है कि हम मानते हैं कि निवेस के लिए सांती और इस्तिरता जरूरी है, हम चीन समेश सभी परोसियों के साथ मदर सम्मन्द चाहते हैं, युद्ध खत्म हो चुका है और देश संकट से उबर रहा है हमें लोगों के समर्थन की जरूरत है, अफगानिस्तान को मानता पाने का हक है, अंतराश्टी समुदाय को काबुल में दूतावास फिर से खोलना चाहिए नेक्स निउस पर आते हैं नेक्स पेज है एडिटोरियल पेज और एडिटोरियल पेज में पहला आर्टिकल है मुगालते में बाइडन प्रशासन और यह आर्टिकल लिखा है सामरिक विसलेशग ब्रह्मा चेलानी दौरा अफगानिस्तान में अपनी अनर्थकारी वापसी को लेकर गलती मानने के बजाए अमेरिका के राश्पती जो बाइडन दौरा उसे वाजिब ठहराने की कोशिस यही दर्शाता है कि यह उनके प्रशासन का एक लौता फैसला नहीं होने जा रहा है बाइडन इसे अपने निर्थत्त में अमेरिका के रणनीतिक उद्देश्यों के आधार भुत पुनर संयोजन का प्रतीक बता रहे हैं इसके साथ ही उन्होंने इराक से भी इस साल वापसी की बात कही है उनकी इन बातों से यही सवाल उट रहा है कि क्या अमेरिका अपनी वैस्विक प्रतिबद्धताओं से कदम पीछे खीच रहा है अफगानिस्तान में बाइडन ने जो अनर्थ किया है और जिस दिसा में अमेरिकी विदेशनीती जाती दिख रही है उसे देखते हुए अमेरिका विरोधियों का होसला बढ़ना तय है वहीं अमेरिका के संगी साथियों को ने सिरे से आकलन करना होगा क्योंकि अमेरिकी रुख अब संदिक्द लगने लगा है अब युक्रेन चिंतित है कि जैसे बाइडन ने अफगान सरकार को दगा दिया वैसे ही वह उन्हें भी अधर में छोड़ देंगे चिंता ताइवान को भी सता रही है कि बाइडन की एतिहासिक भूल के बाद चीनी राष्टपती सी जिन पिंग उनके खिलाफ कोई जंग छड़ सकते हैं अमेरिका को लेकर ऐसी आसंकाय निराधार नहीं है बाइडन ने अफगानिस्तान को जिस तरह आतंकियों को तस्तरी में परोज कर दे दिया है वह अंतराश्टी जिहादी मुहीम के लिए एक बड़ी जीत है यह भी एक दुर्योग है कि बाइडन के सत्ता समालने के कुछ ही महीनों के बीतर आतंकियों ने अफगानिस्तान पर कपज़ा जमा लिया है ऐसे में निश्चित है कि यह बाइडन की आखरी भूल नहीं साबित होगी राश्पती बनने से पहले बाइडन कई एहम पदों पर रहे हैं उस दौरान उनके सयोगी रहे तमाम लोग उनकी नीतियों और फैसलों को लेकर सवाल उठा रहे हैं जहां तक अलकाइडा का सवाल है तो काबल पर कपज़े के बाद से तालिबान के प्रवक्ता ने उसके खिलाफ एक सब्द नहीं बोला है उल्टे उसने यहां तक कहा कि अमेरिका में 9-11 हमले में लादेन की सनलिप्तता के कोई सबूत नहीं है जो लोग तालिबान और अलकाइडा को जुदा समझते हैं उनके लिए यह एक द्रिश्टान्त है अक्टूबर 2015 में जनरल जॉन एफ कैबल के निर्तत में अमेरिकी सेनाओं ने दच्छिन पूर्वी अफगानिस्तान में अलकाइडा के सबसे बड़े आतंकी ठिकाने का पता लगाया जो करीब 30 वर्ग मील के दायरे में फैला हुआ था मालूम पड़ा की वहां अलकाइडा और तालिबान के रंगरूट एक साथ प्रस्रिक्षण लेने के अलावा उनका साथ में संचालन कर रहे थे बाइडन प्रसासन कई मुगालते पाले हुए हैं वह मानता है कि तालिबान और अमेरिका दोनों IS खुरासान के सत्रू हैं जबकि तालिबान नहीं खुरासान के कई अतंकियों को अमेरिकी कैट से छुड़वाया है ऐसे में वे कैसे दुस्मन हो सकते हैं इसी तरह वह तालिबान और हकानी नेटवर्क को अलग संगठन मानता है जबकि इसी हकानी नेटवर्क का मुखिया सिराजुदीन हकानी तालिबान के सीर्स नेताओं में सुमार है और उसे नई अंतरिम सरकार में ग्रह मंत्राले का जि काबुल से अपने और सहोगी देशों के नागरिकों की सुरक्षित वापसी के लिए हक्कानी नेटवर्क पर भरोसा किया है और अफगान में सेस रह रहे लोगों को इन विक्षिप्त धार्मिक उनमादी ताना साहों के रहमो करम पर छोड़ दिया है नेक्स्ट न्यू जो आर्टिकल है वो धार्मिक आर्टिकल है उसका हमारे एक्जाम के पॉइंट अफ़िव से ज्यादा महत्तु नहीं है इसलिए इसे डिसकस नहीं करेंगे उसके बाद संक्रवन बढ़ने का खत्रा केरल में और जो ये गणे सुत्सों है उसमें फिर से संक् लिखा गया आर्टिकल वो भी इंपॉर्टन नहीं है हमारे लिए अब नेक्स्ट पेज पर आते हैं जो है बिजनेस पेज बिजनेस पेज में सबसे पहली जो न्यूज है कि भारत में टिकना अफोर्ड नहीं कर पाई फोर्ड पिछली एक दसक के दौरान भारती कार बाजा कि वह सानन्द याने गुजरात इस्थित प्लांट को इस वर्स अक्टूबर दिसंबर तिमाही के दौरान और चेनने इस्थित इंजन मैनुफेक्ट्रिंग प्लांट को अगले वर्स अप्राइल जून तिमाही में बंद कर देगी इसके साथी भारत में कमपनी के इको स्प के इन दोनों सयंत्रों में करीब 4,000 कर्मचारी हैं जिनकी नौकरी जाने का खत्रा है हाला कि कमपनी ने यह भी संकेत दिया है कि वह इलेक्ट्रिक कारों के बाजार में उतर सकती है फोर्ट इंडिया का कारोबार बंद होने से तकरीबन 44,000 रोजगार पर असर पड़ेगा फोर्ट में सीधे तोर पर 4,000 लोग काम करते हैं कमपनी के 391 सोरूम में कुल मिलाकर 40,000 कर्मचारी करते हैं नेक्ट न्यूज है निर्यात को 56,000 करोण की मदद सरकार चालू वित वर्स में ही निर्यातकों के सभी बकाय का भुकतान करने जा रही है और इस मद में वित मंत्राले ने 56,000 करोण का आवंटन किया है इस फैसले से 45,000 निर्यातकों को फाइदा मिलेगा जिससे उनकी नगदी कमी की समस्या दूर होगी इनमें से 98,000 MSME सिरेणी के निर्यातकों ने बताया कि सरकार के इस फैसले से वे अधिक ओर ले सकेंगे और सम वित वर्स में सरकार ने 400 अरब डॉलर के निर्यात का लक्ष रखा है वानिज व उद्योग मंत्री प्यूश गोईल ने बताया कि 56,000 करोण रुपए से निर्यातकों के सभी पुराने बकाय का भुकतान किया जाएगा जिसमें मर्चेडाइज एक्सपोर्ट फ्रॉम इंडि ये स्टेट्मेंट दिया है वित मंत्राले ने वित मंत्राले का मानना है कि अगर कोरोना की तीसरी लहर आ भी जाती है तब भी चालू वित वर्स अगली तीन तिमाहियों के दोरान एकोनोमी में तेज रिकवरी होगी गुरु वार को रिपोर्ट में वित मंत्राले ने कहा कि टीका करण में लगातार बढ़ोतरी और बहतर कुरोना प्रबंधन के अनुभों से अभिया भरोसा किया जा सकता है कि तीसरी लहर के बावजूद अर्थ वैस्ता की रिकवरी प्रवावित नहीं होगी 8 सितंबर तक देश की 60 फीजदी 20 आबादी टीके की कम से कम एक डोज ले चुकी है हाला कि रिपोर्ट में एक बार फिर से डेल्टा वैरियंट को लेकर चिंता जाहिर की गई है और इसे रोकने के लिए जाच में बढ़ोतरी के साथ कुरोना रोगथाम वैवार को जारी रखन दी गई है नेक्स्ट पेज पर आते हैं नेक्स्ट न्यूज है स्पोर्ट्स पेज की कि दमदार वापसी से सेमी फाइनल में पहुंचे जोकोविच जोकोविच ने दुनिया के नंबर एक टेनिस खिलाडी नुवाग जोकोविच ने एक बार फिर पहला सेट हारने के बाद इटली के मैटियो बेरिटनी के खिलास 4 सेटों तक चले मुकाबले में 5-7-6-2-6-3 से जीत दर्ज की है अब semi final में उनका सामना जर्मनी के टोक्यो ओलंपिक चैंपियन एलेक्जेंडर जेवरेव से होगा तो ये आज का यानि 10 सितंबर 2021 का दैनिक जागरण का राष्टिय संस्क्रण था आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेर कर दीजेगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद